नमस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी माहाशष्ठी के अवसर पर पष्चिम मंगाल में होने वाली दुर्गा पूजा में विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये शामिल होने वाले हैं आई आपको सिधा लिए चलते हैं शामने आशेन आमरा अधीर आग्रुहे अपेखा कुरची कुष्चिम बांगेर लुखो-लुखो मानोश आमरा आहोबान जानाची ओनाके वर्ट्यूली आमादेर शामने उपुस्तिथाबात जुन्नो आमरा प्रुस्तुत ओनाके बारोन कोरेनेवार जुन्नो प्रधान मंत्री मानन्य स्री नारेंद्र महुदी जी को स्वागत करती हूँ दुर्गा पुजा के शुक्त अपसर में चाहते हैं कि वो हमारे बीच आए वर्ट्यूली और उनका सुभेच चबार्त सुनाए हम लोगों को हम लोग अपेक्षा कर रहे हैं प्रधान मंत्री जी को पहले हम लोग शंक उलू और शाक के द्वारा स्वागत करेंगे हम बोलेंगे सब को प्लीज शंक बजाएए और शंक बजाएए झाल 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 आमानेर मानोनियो मधान मंची तार परिकल्पनार प्रतिकी प्रकल्पेर शुचिन्धितो प्रयोग देश्बाष्टिके प्रति दीन प्रति मुर्टे शाम्रिध्व कर्छे भोविश्वतियो कर्वे देवि दुर्दार काछे तार सुषास्थो एबंग दिर्घायू कामोना करी जायू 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 बहुत बहुत शुक्रिया प्रधान मंची माननिया स्री नरेंडर मोधी जी को आज हमारे बीच आने के लिए हमारे बीच बाबुल शुप्रियोदा भी है तो हम चाहेंगे अगर बाबुल दा है और प्रधान मंची जी है और इतना ऐसा शुब अपसर में रविंद्रनात जी हमारे साथ ना हो तो कुछ अधुरा रह जाता है इसलिए हम चाहेंगे बाबुल दा अगर कोई रविंद्र शुप्रियोदा हम लोगों को और प्रधान मंची जी को भी सुनाए तो प्रदान मतीजी को मेरा नमस्कार आज का सुवा अफसर पर वो मेरे साथ, हमारे साथ रहें बंगाल के साथ रहें इनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जोगो तो जूडे उदार शूरे आनोंदो गान बाजे जोगो तो जूडे उदार शूरे आनोंदो गान बाजे शेगान कबे गोभीरो रबे बाजी बेहिया माजे जोगो तो जूडे उदार शूरे आनोंदो गान बाजे बाताशो जलो आकाशो आलो शबारे कबे बाशी बोभालो बाताशो जलो आकाशो आलो शबारे कबे बाशी बोभालो ध्रिदयो शबा जुडिया तारा बोशी बेनाना शाजे जगोतों जुडे उधार शुरे आनुन्दो गान बाजे नयोन दूटी मेलीले कबे परानो हबे खुशी जे पथो दिया चोलिया जाभो शबारे जाभो तुशी रोय छो तुमी एक अठा कबे जीवन माजे सह जो हबे आपनी कबे तुमारी नाम धोनिबे शबो काजे आपनी कबे तुमारी नाम धोनिबे शबो काजे जगोत जुडे उधार शुरे आनुन्दो गान बाजे शेगान कवे गोभीरो रभे पाजी बेहिया माजे जगोत जुडे उधार शुरे आनुन्दो गान बाजे जगोत जुडे आनुन्दो गान बाजे कि वे महाशिष्टी के शुब अपसर पर बंगाल के जनता को तुर्गा पूजा का अपना सुहेच्चा संदेज दे जोड़दार ताली उसे माननिय प्रधान मंतिजी का स्वागत करें प्रत्में आपना देर शकल ले जनाई श्रीशी दुर्गा पुजोवो आसन्न श्रीशी काली पुजो एबं दिपावलीर प्रिती अतिरेक सुबेच्छा और अभिननदन पांगलार एई पवित्र भूमी ते दुर्गा पुजोर शोविये आपना देर सकलेर मद्दे आस्ते पेरे आज आमी नीजी के धन्यों माने करीशे पस्चिम बंगाल के मेरे भाईयों और बहनों आज भक्ती की शक्ती ऐसी है कि ऐसा लग रहा है जैसे मैं दिल्ली में नहीं लेकिन आज मैं बंगाल में आपके बीच उपस्तित हूँ बंगाल के मादूर्गा के भक्तों ने मेरे स्वजनों ने मुझे बुलाया है मुझे इस्वा अवसर से चुड़ने का बहुत बड़ा सौभागी मिला है जब आस्था अप्रमपार हो मादूर्गा का आशिरवाद हो तो स्थान, स्थिती, परिस्थिती से आगे बढ़कर पूरा देश ही एक प्रकार से बंगाल मय हो जाता है ऐसी कोई जगह नहीं जहां इन दिनों के राम बांगला और शोर बांगला के रंग और मादूर्गा के नवरूप की जलक न दिखाई देती है दूर्गा पजा का पर्व, भारत की एकता का पर्व भी है भारत की पूर्णता का भी पर्व है बंगाल की दूर्गा पुजा, भारत की इस पूर्णता को एक नई चमक देती है नए रंग देती है, नए स्रंगार देती है ये बंगाल की जागरूत चेत्रा का, बंगाल की आध्यात्मिक्ता का, बंगाल की एतिहासिक्ता का प्रभाव है पवित्र सस्टी के इस पुण्य अवसर पर मैं बंगाल की पवित्र पुण्य भूमी आज आधर पुर्वक नमन करता हूँ बंगाल की भूमी से निकले महाल व्यक्तित्वों ने, जब जैसी आवशक्ता पड़ी, सस्त्रव और सास्त्र से, ठ्याग और तपस्या से, मा भारती की सेवा की पंगाल की माटी को अपने माथे से लगाकर, जिनोंने पूरी मानवता को दिशा दिखाईगी उनसी दामक्रिष्ण परमाउस, स्वामी विवेखानन, चैतन्य महाप्रभू, श्री अर्विंदो, बाबा लोकनात, श्री ठाकुर अनुकुल्चेंद्र, मा आननमाई, ऐसे अंगिनत, अंगिनत रुशी परंपरा के महानु भावो को, महर्शियों को, तपस्यों को, आज मैं आदर पूर्वक नमन करता हूँ, जिनोने बंगाली नहीं, पूरे देश के संस्कारों को गड़ा, उन गुरुदेव रविंदराज जी टागोर, पंकिम चंद्रजी चट्रपध्याई, चरत चंद्रजी चट्रपध्याई को भी, मैं आदर पूर्वक प्रणाम करत जिनोने भारतिय समाज को नई राह दिखाई, नई चेतना जगाई, उन इश्वर चंद्रविद्यासागर, राजा राम मोहन राय, गुरुचंद्र ठाकोर, हरिचन ठाकोर, पंचानन बर्मा का नाम लेते हुए ही एक नई चेतना जगती है, आज अवसर हैं उन सब के सामने ससिष जुकाने का, जिनोंने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन को जीवन्त किया, नई उर्जा से भर दिया, ऐसे नेताजी सुभाचिंद्र बोश, शामा प्रुशाद मुखर जी, शहित खुदराम बोश, शहित प्रफुल चाकी, मास्टर दा सुर्य सेन, पागा जतीन को हम सब आज नमन करते हैं, जिनोंने मा भारती की सेवा में अपना जीवन लगा दिया, ऐसी मा शार्दा, मातंगिनी हाजरा, रानी राश्मनी, पृतिलता वादेधार, सरला देवी चोधरानी, कामिनी रायको, आज प्रणाम करने का एप पल है, जिनोंने विज्ञान के छेत्र में भारत का भारत का पर्चम पूरी दुनिया में लहराया, ऐसे जगदिश्चंद्र बोस्त, सत्यंद्रनाद बोस्त, आचारिय प्रफुल चंद्र राय, आज जब विज्ञान का यूग, उनको हर प्रलिय प्रणाद करता है, मैं भी आज उन महानुभावों को नमन करता हूँ, आज के भारत को घणने में, समारने में, बंगाल का इतना बड़ा योगदान है, इतने सारे नाम है, कि शाम हो जाएगी, लेकिन नाम खत्म नहीं होंगे, कला संगीत जगत की ही बात करे तो, काजी नजुरुल इसलाम, सत्यजीत रे, रुत्विक गटक, मृनाल सेन, सुचित्रा सेन, उत्तम कुमार, कितने ही नाम है, जिनोंने पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन किया है, वैसे बहुत से लोगों को, ये भी पता नहीं होगा, कि दुर्गा स्वरूप, मा भारती की जो तश्वीर, आज करोडों भारतियों के दिल में बसी हैं, वो तस्वीर भी सबसे पहले, बंगाल में, अबनिंद्रनाथ टेगोर जी ने बनाई थी, बंगाल के लोगों में, एक ऐसी आत्मशक्ती हैं, जिसके कारण, वे हर खेत्र में, आगे बढ़कर उपलिप्दिया पाते हैं, बंगाल के लोगों ने देश को प्रगती के मार्क पर आगे बढ़ाया है, आज भी बढ़ा रहे हैं, और ये मेरा विश्वास है, कि बविश्व में भी, बंगाल के लोग, देश का गौरव, इसी तरह बढ़ाते रहेंगे, अभी इस कारके में उपस्तित, आप सब भी बंगाल के विकास में अपना योगदान दे रहें, आज के पावन दिन मैं सभी का स्मरण करता हूँ, अथा सक्तियों से भर्यू ही बंगाल की जनता को मैं आदरपूरवक नमन करता हूँ, साथियों, इस बार हम सभी कोरोना के संकट के बीच दुर्गा पुजा मना रहें, मा दुर्गा के भक्त, पंडालों के आयोजकों, सब ने इस बार अध्व्यूत सैयम दिखाया है, संक्या पर भले असर पड़ा हो, लेकिन भव्यता वही है, दिव्यता वही है, आयोजन भले ही सिमित है, लेकिन उत्सव का रंग, उल्लास, आनन, असिमित है, यही तो बंगाल की पहचान है, यही तो बंगाल की छेतना है, यही तो असली बंगाल है। हाँ, मेरा आपसे ये आगरत जरूर है कि मा दुर्गा के पूजा के साथ ही आप दोगज की दुरी, मास्क पहनने और अन्य नियमों का पालन भी पूरी निष्ठा से करें। साथियों, बंगाल में उमा एलो घरे की सनातन परंपरा रही है। दुर्गा पुजा के पारम में बोधन समहरों में मा का पारंपारिक आहवान भी इसी परंपरा का विधान है। यहां दुर्गा को अपनी बेटी भी मानते हैं। बेटी की तरह घर में उनका स्वागत करते हैं। यह दर्शन इश्वरिय सत्ता से हमारा संतान और मा का यह रिष्टा यही हमारे आध्यात्मिक और सामाजिक चिंतन का मुल्भुत आधार है। इसलिए हमें सभी बेटियों को दुर्गा की तरह सम्मान करने की सिख दी जाती है। नवरात्र में उनकी पूजा की जाती है और मा दुर्गा की पूजा तो शाक्षार शक्ति की साधना है। हमारी मा दुर्गा दारिद्र दूख भय हारिनी कही जाती है। दुर्गती नाशिनी कही जाती है। अर्थात वो दुखों को दरिद्रता को दुर्गती को दूर करती है। इसलिए दुर्गा पूजा तभी पूरी होती है जब हम किसी के दुख को दूर करते हैं। किसी गरीब की मदद करते हैं। साथियों महिसा असुर का वद करने के लिए माता का एक आउशी ही परियाप्त था। लेकिन इस कार्य के लिए सभी दैविये शक्तियों को संगटित हो गई थी। वैसे ही नारी शक्ति हमेशा से भी सभी चुनोतियों को परास करने की ताकत रखती है। ऐसे में ये सभी का दाइत्व है कि संगटित रुप से सभी उनके साथ खड़े हो। भारतिय जनता पार्टी के विचार यही है, संसकार यही है और संकल्प भी यही है। इसलिए देश में आज महिलाओं के ससक्ति करण का भी अभियान तेज गती से जारी है। चाहे जन दन योजना के तहट 22 करोड महिलाओं के बैंक खाते खोलना हो। या फिर मुद्रा योजना के तहट करोडों महिलाओं को आसान रुन देना है। चाहे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान हो। या फिर तीन तलाग के खिलाप कानून चाहे गरबावस्ता के दोरान मुक्त चेकप की सुविदा हो। या फिर पोशन अभियान चाहे स्वच्च भारत के तहट घरों में सवचाले का निर्मान हो। या फिर रसोई में धुएं से आजादी चाहे नाइट सिप में काम करने के अधिकार हो। या फिर मैटनिटी लीव को बारा हपते से बढ़ा कर 26 हपते करना हो। चाहे गहरी खदानों में भी काम करने की स्विकृती हो। क्या फिर सेना में पर्मेनेंट कमिशन देश की नारी शक्ति को ससक्त करने के लिए निरंतर काम किया जा रहा है। महलाओं की सुरक्षा को लेकर भी सरकार सजग है। रेप की सजा से जुड़े कानूनों को बहुत सक्त किया गया है। दुराचार करने वालों को मृत्यु दंड तक का प्रावधान हुआ है। भारत ने जो नया संकल पर लिया है। आत्म निर्भर भारत के जिन अभियान पर हम निकले हैं। उसमें भी नारी शक्ती की बहुत बड़ी भूमी का है। साथियों, मैं पोलेनात की नगरी काशी का सांसद हूँ। काशी में मा दुर्गा माता अनपुर्णा के रूप में मिराती है। मा के रूप में दुर्गा जी को हमेशा ये चिंता भी रहती कि उनकी कोई संतान भूखी न रहे, कोई गरीब न रहे। पांगला में कहते हैं आमार संतान जेनो थाके दूदे भाते। मा दुर्गा का ये आशिरवात तभी पूरा होगा जब हमारा किसान आत्म निर्भर बने। हमारा स्रमिक आत्म निर्भर बने। हमारा देश आत्म निर्भर बने। आत्म निर्भर भारत के इसी संकल्प से हमें सोनार बांगला के संकल्प को पूरा करना है। हमें याद रखना है ये बंगाल की ही पवित्र धर्ती थी जिसने मायर देवा मोटा का पोड माथाय तुले नेरे भाई का गीत दिया था। इस बंगाल की ही धर्ती थी जिसने आजाजी के आंदोनन में स्वदेशी को एक संकल्प बनाने का काम किया था। पांगलार फॉल पुन्य होग पुन्य होग पुन्य होग थे भगवार्ण। इसलिए 21 सदी में आत्म निर्वर भारत का ये नया संकल्प भी बंगाल की धर्ती से ही मजबूत होगा। हमान बंगाल के गवरों को बंगाल के उद्यम और बंगाल के उद्योग को यहां की समरुद्धी और संपन्नता को नई उचाईयों पर पहुँचाना है। साथियों बंगाल के तेज विकास के लिए बंगाल के लोगों को मुलभुत सुविदाय पहुचाने के लिए निरंतर काम हो रहा है। प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट बंगाल में करीब करीब 30 लाख गरीबों के लिए घर बनाए जा चुके हैं। उजवला योजना के तहट करीब करीब 90 लाख गरीब महिलाओं को मुप्त गैस कनेक्शन दिये गए हैं। प्रधान मंत्री जंदन योजना के जरिये बंगाल के लगबग 4 करोड गरीबों के बैंक खाते खोले गए हैं। इतना ही नहीं जल जीवन मिशन योजना के जरिये बंगाल के लगबग 4 लाख गरों में पाइप से साब पानी पहुचाना के काम हुआ है। पंगाल के इंफास्ट्रक्टर के लिए कनेक्टिविटी सुधारने के लिए भी लगातार काम हो रहा है। कोलकाता में इस्ट वेस्ट मेट्रो करीडोर परियोजना के लिए भी साड़े आठ हजार करोड रुपे मंजूर किये गए हैं। नेपाल, भारत और बंगला देश के बीच संपर्क बढ़ाने के लिए सैंकडो करोड रुपे की लागत से सड़क परियोजना पर कारियस चल रहा है। नेशनल हाइवेज हो, वाटर वेज हो, या फिर गाउग गाउग तक प्राउड बेंड कनेक्टिविटी। हमारी कोशिज है कि बंगाल के आम जन के जीवन से मुष्टिले कम हो, उनका जीवन आसान बने। साथियों, भाजपा की केंद्र सरकार ने पुर्वोदय का मंत्र अपनाया है। जहां सुर्योदय हम देखते हैं पहला, उसी दिशा का पुर्वोदय, पुर्वी भारत के विकास के लिए निरंतर फैसले लिए हैं। पुर्वोदय के इस मिशन में पस्चिम मंगाल को महत्वपूर भूमी का निभानी है। मुझे भरोसा है कि पुर्वोदय का केंद्र बनकर पस्चिम मंगाल जल्द ही एक नई दिशा की तरफ बढ़ेगा। हमारे सास्त्रों में कहा गया है या देवी सर्व भूतेशु सक्ति रुपेण संस्तिता। अर्थात हर जन में मादुर्गाही शक्ति रुप से भीत है। हमें इसी भावना से पूरी ताकत से काम करना है, जन जन तक पहुँचना है। हमारे सास्त्रों का कथन है या देवी सर्व भूतेशु शांति रुपेण संस्तिता। अर्थात मादुर्गाही जन जन में शांति रुप से स्थीत है। इसलिए हमें शांति, प्रेम, भाय चारे की भावना से देश की एकता के लिए काम करना है। हमारे सास्त्रों का मंत्र है या देवी सर्व भूतेशु दयार रुपेण संस्तिता। अर्थात मादुर्गा सभी प्राणियों में दया के रुप में विराज दी है। इसलिए हमें हिंसा के खिलाप अहिंसा से जीत हासिल करनी है। मारी भावना है कि या देवी सर्व भूतेशु लक्ष्मी रुपेण संस्तिता यानि कि मादुर्गाही सभी के साथ लक्ष्मी रुप में रहती है। इसलिए हमें सब के सुख के लिए, सब के विकास के लिए काम करना है। हमें सब का साथ, सब का विकास, सब का विश्वास इस मंत्र को लेकर आगे बढ़ना है। मुझे पूरा भरोसा है कि आप सब का ये तप, ये त्याग, ये साधना जल्द ही फली भूत होंगे। परिशे से मा दुर्गाओं मा कालिर काचे प्रार्थना कोरी जेनो प्रती बहुछोर आमरा एई भावे मा ए सेबाओं पुजो करो है कोरे जेते पारी मा देशे रो जातीर उन्नती कल पे आमा देर आशिरवाद कोरूं एई कामना कोरूं वैसे बंगला भाषा में इतनी मिठास है मुझे मालूम है कि उचारण में कुछ नू कुछ कमी रही जाती है लेकिन फूर भी बंगला बोलने के मो से मैं खुद को रोक नहीं पाया हूँ कुरूटियों के लिए एक छमा के साथ ही मैं मा दुरगा के इस पवित्र पावन नवरात्री के परवपर सर जुका कर पणाम करते हुए पुरे राश के कल्यान के लिए आप सब के साथ प्रास्ना में जूडने का गर्वान उभव करते हुए मैं मेरी वाणी को विराम देता हूँ एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना है जै मा दुर्गा जै मा काली